सब्सक्राइब कीजिए वाइटी गुरू सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके और पर सेट कलेजे और पाईए लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने मोबाईल में जो आपने कॉल रिकॉर्डिंग की है या फिर आटोमेटिक जो कॉल रिकॉर्डिंग होती है वो कहां पर सेव होती है उसको कैसे ओपन करें उसको कैसे हम लोग सुनें तो अगर आप लोग भी ज सबसे उपर तीन डॉट दिखेगा आपका कोई सभी मोबाइल हो आप में कहीं न कहीं तीन डॉट दिख रहा होगा तो उस पर आप लोग क्लिक कीजिए उसके बाद यहाँ पर आपको ओप्सन मिल जाएगा recorded calls तो आपको इस पर क्लिक करेंगे आपको आपके मोबाइल की सारी call recording यहाँ पर सो हो जाएगी चलिए मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ अगर आपको यहां से नहीं मिल ला है तो आपको कहां से जाना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ तो आपको आजाना है अपने मोबाइल के file manager application में हर मोबाइल में आपको file manager मिल जागा अब file manager में आने की बाद आपको आपके mobile के सबसे उपर categories का option मिल जाएगा तो यहां पर एक category होगा audio का तो audio वाले category पर क्लिक कर लिजे अब यहां पर आपके mobile की सारी audio सो हो जाएगी चाह सो हो रही है यहां से भी आप लोग आ सकते हैं तीसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ आप लोग अपने मोबाल के internal storage में आ जाईए ओके अपने मोबाल के internal storage में आने की बाद यहां पर आप थोड़ा सा मिल जाएगा तो उस फोल्डर पर क्लिक कीजिए अब देखिए यहां पर आपके मोबाल की सारी call recording सो हो जाएगी तो मैंने आपको टोटल तीन तरीके बता दिये हैं इस तरीके से आप अपने किसी भी मोबाल में अपने मोबाल की call recording को खोल सकते हैं और आप उसको सुन सकते हैं वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको कोई भी डाउट है तो comment box में ज़रूर से पूछ लीजिएगा